Hello everyone, welcome to online education channel. आज इस वीडियो में basic science and engineering question के बारे में डिस्कस करेंगे। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि यह वीडियो सब ट्रेडों के लिए महत्वपूर्ण है। यह वीडियो आपके सिलेबस के पार्ट ए से पूरा है, जिससे आप लोगों की रैंक बनेगी। तो आप वीडियो को ध्यान से देखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप इस चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, किसी मनुष्य के शरीर का सामान्य तापक्रम होता है। जल्दी से बताइए कमेंट में लिख के, किसी मनुष्य के शरीर का तापमान सामान्य तापक्रम होता है कितना होता है, जल्दी बताइए। फ़ारेनहाइट में आपको बताना है। ऑप्शन ए इसका आंसर होगा अंठानवे फ़ारेनहाइट। कितना होगा? अंठानवे फ़ारेनहाइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जब बर्फ को जीरो डिग्री से दस डिग्री तक गर्म किया जाता है तो जल की आयतन क्या होता है? जल का आयतन क्या होता है? जल्दी बताइए कमेंट में लिख के, क्या होगा जल का आयतन? क्या होता है? बढ़ता है। क्या होता है? बढ़ता है। ऑप्शन ए इसका आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। उस तापक्रम को ज्ञात करें जो केल्विन मापन और फ़ारेनहाइट मापन में समान हो। जो केल्विन में और फ़ारेनहाइट में समान हो उसका तापक्रम कितना होगा? जल्दी से बताइए कितना होगा? 574.25 के केल्विन। ऑप्शन ए इसका आंसर होगा। कितना? Option A. इस वीडियो को ध्यान से, क्योंकि ये पार्ट ए पार्ट ए है, सिलेबस के अनुसार सभी ट्रेडों के लिए ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इस द्रव को द्रव को गैस में बदलने वाला तापक्रम कौन सा बिंदु है? ताप बिंदु कौन सा है? द्रव को गैस में बदलने वाला तापक्रम बिंदु कौन सा है? क्या है? बॉइलिंग पॉइंट, क्वथनांक। क्या है? बॉइलिंग पॉइंट, क्वथनांक। ऑप्शन बी इसका आंसर होगा, ऑप्शन बी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। किस वस्तु का ताप किसका सूचक है? किसी वस्तु का ताप किसका सूचक है? जल्दी से आंसर दीजिए इसका कमेंट में लिख के, किसी वस्तु का ताप किसका सूचक है? क्या होगा जल्दी बताइए आंसर।
ऑप्शन डी इसका आंसर, उसके अणुओं के औसत की गति ऊर्जा आंसर होगा ऑप्शन डी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। पानी का त्रिणांक बिंदु होगा, triple point of water is, water का ट्रिपल पॉइंट कहाँ पे होता है? आंसर दीजिए जल्दी से। दो सौ तिहत्तर पॉइंट वन सिक्स के, ऑप्शन सी इसका आंसर होगा, ऑप्शन सी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। स्टीफन का विकिरण नियम है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। स्टीफन का विकिरण नियम क्या है? क्या है जल्दी जल्दी आंसर। ऑप्शन सी इसका आंसर होगा E proportional T four, option C. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। वार्षिक शीत ऋतु में पहाड़ों पर पानी पाइप लाइनें फट जाती हैं, इसका कारण क्या है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है भी है, जल्दी से बताइए आंसर इसका क्या हुआ, कमेंट में लिखें क्या होता है, जल्दी बताइए आंसर इसका। ऑप्शन डी इसका आंसर पाइप ठंडक पाकर बढ़ जाते हैं, ऑप्शन डी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है? प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है? चलिए इसका क्वेश्चन आप इसका इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में लिख के आप लोग दीजिए। इस क्वेश्चन का आंसर हम नहीं बता रहे हैं। चलिए इस प्रकाश वर्ष का प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है, इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट में लिख के जरूर दीजिए। जल्दी बताइए उसका। एक क्वेश्चन है, एक किलोमीटर में कितने मील होते हैं? एक किलोमीटर में, एक किलोमीटर में कितने मील होते हैं? एक किलोमीटर में कितने मील होते हैं? कितना होगा? ऑप्शन बी इसका होगा zero point six two two मील होगा, zero point six two two मील। एक किलोमीटर में कितने मील होते हैं, एक क्वेश्चन है। वन किलोमीटर कितने मील होते हैं? Zero point six two two. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ताप का एसआई पैमाना क्या होगा? ताप का एसआई पैमाना क्या होगा?
जल्दी से बताइए क्या होगा? केल्विन, ऑप्शन बी। क्या होगा? केल्विन। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक घन फुट में कितने लीटर होते हैं? एक घन फुट में कितने लीटर हैं होते हैं? ये पूछा गया क्वेश्चन है, 2010 एलपी में पूछा गया था समथिंग, या 2012-14 में जहाँ तक। जल्दी से बताइए इसका आंसर होगा ऑप्शन डी 28.316 लीटर। ऑप्शन डी इसका आंसर होगा, एक घन फुट में कितने लीटर होते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। के डब्ल्यू एच में कितने जूल होते हैं? किलोवाट पर आवर में कितने जूल होते हैं? जल्दी से आंसर दीजिए इसका। आंसर क्या होगा इसका? Option D 36.35 joule. अगला क्वेश्चन है आपका, पदार्थ का द्रव्यमान होता है। जल्दी से बताइए पदार्थ का द्रव्यमान होता है क्या होगा इसका आंसर? आयतन इंटू घनत्व, ऑप्शन बी इसका आंसर होगा, आयतन इंटू घनत्व। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाइड्रोज हाइड्रोमीटर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। हाइड्रोमीटर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? क्या होगा आंसर जल्दी से बताइए। ऑप्शन बी आर्किमिडीज सिद्धांत पर कार्य करता है, आर्किमिडीज, ऑप्शन बी इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। लकड़ी की अपेक्षित घनत्व पानी की तुलना में होता है। लकड़ी की अपेक्षित घनत्व पानी की तुलना में क्या होता है? क्या होगा? कम होगा, ऑप्शन बी इसका आंसर होगा। क्या होगा? B, option B. Next question है, बैरोमीटर की रीडिंग में अचानक गिरावट का तात्पर्य क्या है? ये भी अच्छा क्वेश्चन है। बैरोमीटर की रीडिंग में अचानक गिरावट का तात्पर्य क्या है? क्या है? तूफान आता है। क्या आता है? तूफान आता है। ऑप्शन ए इसका आंसर होगा, ऑप्शन ए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। पानी में लोहे की सुई डूब जाती है लेकिन जहाज तैरता रहता है, यह किस सिद्धांत पर आधारित है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, चलिए बताइए। ये क्वेश्चन अभी करवा चुके हैं इसी पे बेस्ट। चलिए कुछ वीडियो अच्छे से देख रहे हो तो ये क्वेश्चन आसानी से आप लोग खोल लेंगे। ऑप्शन बी इसका आंसर आर्किमिडीज के सिद्धांत पर। किस पे? आर्किमिडीज के सिद्धांत पर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
जब एक पत्थर को चाँद की सतह से पृथ्वी पर लाया जाता है तो क्या होता है? जब एक पत्थर को चाँद की सतह से पृथ्वी पर लाया जाता है तो क्या होता है? क्या होगा जल्दी बताइए। ऑप्शन बी इसका आंसर है, इसका भार बदल जाएगा परंतु द्रव्यमान नहीं, ऑप्शन बी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक लिफ्ट में किसी व्यक्ति को प्रत्यक्ष भार वास्तविक भार से कम होता है जब लिफ्ट जा रही हो, जब लिफ्ट जा रही हो। ऑप्शन डी इसका आंसर होगा समान गति से नीचे, समान गति से नीचे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से कौन सा चालकता का मात्रक है? निम्न में से कौन सा चालकता का मात्रक है? कौन सा चालकता का मात्रक है जल्दी से बताइए। कौन होगा? ऑप्शन सी साइमन। कौन होगा? Simon, option C. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। गैल्वेनोमीटर को वोल्टमीटर में तब्दील करने के लिए जोड़ते हैं, किस क्रम में जोड़ते हैं जल्दी से बताइए आंसर इसका। ऑप्शन सी का श्रेणी में उच्च प्रतिरोध में, श्रेणी में उच्च प्रतिरोध में, ऑप्शन सी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। कूलाम के नियम अनुसार दो आवेशों के बीच लगने वाला बल क्या होता है? क्या होता है जल्दी से बताइए। ऑप्शन डी आंसर इसका होगा सभी, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। एम्पियर सेकंड किसका मात्रक होता है? एम्पियर सेकंड किसका मात्रक होता है? किसका होता है? आवेश का, ऑप्शन ए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक स्थिर विद्युत आवेश उत्पन्न करता है, एक स्थिर विद्युत आवेश उत्पन्न करता है, क्या करता है? केवल विद्युतीय क्षेत्र, ऑप्शन बी, ऑप्शन बी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। संधारित्र किसमें ऊर्जा रखता है? संधारित्र किसमें ऊर्जा रखता है?
किस पे लगता है? विद्युत सांकेतिक क्षेत्र में। ऑप्शन सी, ऑप्शन सी इसका आंसर होगा, ऑप्शन सी आप लोगों का। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ह्यूमन बॉडी का प्रतिरोध लगभग होता है, ह्यूमन बॉडी का प्रतिरोध लगभग होता है कितना होता है, जल्दी से बताइए। ऑप्शन बी इसका आंसर होगा, क्या होगा? ऑप्शन बी आप लोगों का आंसर होगा, ऑप्शन बी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। धारिता की इकाई है, धारिता की इकाई क्या है, जल्दी से बताइए। क्या आंसर होगा इसका आप लोगों का? ऑप्शन बी फैराड। क्या होता है? फैराड। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। परावैद्युत क्या है? परावैद्युत क्या है, जल्दी से बताइए आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी इसका आंसर होगा, ऑप्शन सी विद्युत रोधी पदार्थ। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। आईएस कोड के अनुसार अर्थिंग तार का रंग होता है, आईएस कोड के अनुसार अर्थिंग तार का रंग होता है, बताइए जल्दी से। आप लोग का आंसर क्या होगा? डी होगा। क्या होगा? डी। ब्लैक तार क्या होता है? न्यूट्रल होता है। क्या होता है? न्यूट्रल होता है। ब्लैक तार न्यूट्रल होता है। और रेड, येलो और ब्लू, जो रेड, येलो, ब्लू क्या होते हैं? ये तीनों फेस तार होते हैं। क्या? फेस। और हरा वाला क्या होता है? ये अर्थिंग तार होता है। और बी जो, अ, ब्लैक जो होता है वो न्यूट्रल होता है। क्या होता है? न्यूट्रल। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो ये रहा आज का क्वेश्चन। ये क्वेश्चन आप लोग को कैसे लगे, वीडियो अच्छी लगी हो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और अपने दोस्तों का शेयर करें। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।